छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित 10 प्रश्नों पर रोज हम लोग डिस्कशन करते हैं, जो कि cgpsc और cg vyapam के परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। सीधे हम लोग क्वेश्चंस पर आते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, देवधारा जलप्रपात किस अभ्यारण्य में स्थित है? तो देखो, देवधारा जलप्रपात की अगर मैं बात करूं तो ये बारनवापारा अभ्यारण्य में स्थित है। तो अभ्यारण्यों के संबंध में काफ़ी कुछ पूछा जा रहा है कि किस अभ्यारण्य में क्या है, कहाँ कौन सा जानवर पाया जाता है, कौन सा नदी बहती है, कौन सी अभ्या गुफा है, कौन सी जलप्रपात है, इस टाइप से। जैसे कि कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में कुटुमसर की गुफा, तीरथगढ़ जलप्रपात, कांगेर धारा जलप्रपात, भैंसा दरहा जहाँ पर मगरमच्छों का संरक्षण किया जाता है, मुनगा बहार नदी, कांगेर नदी, तो इस तरह की चीज़ें पूछी जाती है। तो देवधारा जलप्रपात बारनवापारा अभ्यारण्य में स्थित है। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कि आप लोग बताइएगा कि ये अभ्यारण्य किन जिलों में स्थित हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, यह किसका मत है कि छत्तीसगढ़ चेदीसगढ़ का बिगड़ा हुआ रूप है? तो मतलब जो छत्तीसगढ़ है ये चेदीसगढ़ का बिगड़ा हुआ रूप है। तो ये जो है ना हीरालाल काव्योपाध्याय, जिन्होंने हमारे छत्तीसगढ़ राज्य की जो छत्तीसगढ़ी बोली की प्रथम व्याकरण की रचना की थी, तो इन्होंने ऐसा कहा है कि जो छत्तीसगढ़ है इसका किसी समय में नाम चेदीसगढ़ हुआ करता था और ये चेदी महाजनपद का हिस्सा हुआ करता था और चेदीसगढ़ ही बिगड़ करके छत्तीसगढ़ हो गया। तो हीरालाल काव्योपाध्याय। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द बिरहोर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? द बिरहोर, द बिरहोर इस पुस्तक के लेखक कौन है ये आपको बताना है। तो देखो, वेरियर एल्विन की अगर मैं बात करूं तो इन्होंने काफ़ी सारी किताबें लिखी है छत्तीसगढ़ के जनजातियों के ऊपर में, जैसे कि एक इनका सबसे फेमस है Muria and their Ghotul, Verrier Elwin की। लेकिन ये जो द बिरहोर है ये पुस्तक लिखी है एस सी रॉय ने। किन्होंने? एस सी रॉय ने। ध्यान रखेंगे। मैंने पिछले वीडियो में आपको से आपसे एक क्वेश्चन किया था कि दयाशंकर नाग ने कौन सी किताब लिखी है, तो अगर आप बताना चाहें तो बता सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस जनजाति की ऐसी मान्यता है कि हल जोतने से धरती माता को कष्ट होता है? तो ऐसा बैगा जनजाति सोचती है। और बैगा जनजाति जो है अभी तो हालांकि ये लोग स्थायी रूप से खेती कर रहे हैं थोड़ा बहुत, लेकिन पहले ये लोग जो है स्थानांतरित कृषि किया करते थे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, छत्तीसगढ़ के किस लोकनाट्य में उड़ीसा का प्रभाव देखने को मिलता है? छत्तीसगढ़ के किस लोकनाट्य में उड़ीसा का प्रभाव देखने को मिलता है? तो भतरा नाट, जो कि बस्तर क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है, तो इसमें जो है उड़ीसा का बहुत ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। भाषा भी काफ़ी कुछ, और उड़ीसा में भी यह वाला जो नाट है लोकनाट्य उड़ीसा में भी प्रचलित है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, छत्तीसगढ़ी भाषा का उद्विकास के रचयिता कौन है? छत्तीसगढ़ी भाषा का उद्विकास, तो इसके रचनाकार हैं भाई डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा। डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा, छत्तीसगढ़ी भाषा का उद्विकास, ये इनकी रचना है।
अगला क्वेश्चन है, पंडित सुंदरलाल शर्मा ग्रंथालय कहाँ स्थित है? पंडित सुंदरलाल शर्मा, तो देखिएगा पंडित सुंदरलाल शर्मा मुक्त विश्वविद्यालय कहाँ पर है भाई? बिलासपुर जिले में है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है पंडित सुंदरलाल शर्मा ग्रंथालय लाइब्रेरी, तो ये है रायपुर जिले में। रायपुर में जो पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय है ना, उसी के अंतर्गत आता है पंडित सुंदरलाल शर्मा ग्रंथालय, रायपुर के पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय में। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। गोंड जनजाति का कोज्जी व कुंडी कुंडा मिलान क्या है? गोंड जनजाति में कोज्जी और कुंडा मिलान नामक प्रथाएं हैं, तो ये क्या है आपको ये बताना है। क्या विवाह संस्कार है, मृतक संस्कार है, कुंडली मिलाना है, पारंपरिक खेल है? तो ये मृतक संस्कार है, कोज्जी और कुंडा मिलान। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। सगराखंड नामक देवता का संबंध किस जनजाति से है? सगराखंड, तो ये जो सगराखंड नामक देवता है भाई, कंवर जनजाति के प्रमुख देवता माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की कौन सी जनजाति स्वयं को बलराम का वंशज मानती है? बलराम कौन थे भाई? तो श्री कृष्ण जी के बड़े भाई थे ना बलराम, जिनको बलभद्र भी कहा जाता है, और श्री कृष्ण जी इनको बलदाऊ कहते थे, दाऊ कहते थे ना। अभी ये वाला जो आ, क्या नाम एक चैनल है एंड एंड टीवी ना, हाँ, उसमें एक शो आता है परमावतार श्री कृष्ण, मेरे पापा देखते रहते हैं आजकल, वो रिपीट टेलीकास्ट हो रहा है, तो उसमें भी आपको दिखाया गया होगा बलराम जी को। तो कौन सी जनजाति खुद को बलराम का वंशज मानती है भाई? तो हलबा जनजाति। हलबा जनजाति, हलबा जनजाति का ऐसा मानना है कि वो जो हैं बलराम के वंशज है। इनका ऐसा कहना है कि जब बलराम की जो सेना थी ना, उसमें ये लोग शामिल थे, और बलराम जो है ना हल धारण करते थे। हल, हल मतलब जो जिससे खेत जुताई की जाती है ना हल, वो बलराम का अस्त्र होता था, शस्त्र होता था। तो बलराम के पराक्रम से प्रभाव प्रभावित होकर के, मतलब कि बलराम के शक्ति कौशल को देख करके ये जो लोग हैं, इनके जो सैनिक हैं, वो बड़े प्रभावित हुए और ये लोग भी जो है हल को धारण करने लगे, हल को धारण करने लगे। और हल को ही धारण करने के कारण ये क्या कहलाए? हल वाहक कहलाए, हल वाहक। और यही जो शब्द है हल वाहक आगे बिगड़ करके बन गया हलबा। ऐसा जो है हलबा जनजाति का कहना है। तो ध्यान रखेंगे, हलबा जनजाति, हलवाहक, बलराम। इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आपको अगर किसी क्वेश्चन पर कोई भी डाउट हो तो जरूर बताइएगा, आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए ये भी बताइएगा। वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।